वैसे स्टूडेंट जो इस बार जो यानी कल से जो एग्ज़ाम होने वाला है intermediate का, तो वो सब स्टूडेंट यहाँ पर बात पर ध्यान देंगे। आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण सूचना है ये, जो इन बातों पर आप ध्यान जरूर देंगे, वरना आप गलती करें तो आप पूरे एग्ज़ाम से हाथ धो बैठेंगे। तो इसलिए आप इन वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा। आपने बहुत सारे वीडियो देखा होगा, लेकिन बहुत सारे वीडियो यूट्यूब पर देखते कर आप लोगों ने क्या किया होगा कि स्किप बहुत सारे किए होंगे, लेकिन इस वाले वीडियो को अगर स्किप कर दीजिएगा तो समझिए कि आप अपना एग्जाम से हाथ धो बैठिएगा। तो इसलिए आप इस वाले वीडियो को बिल्कुल पाँच मिनट टाइम लगे तो लगे, लेकिन वीडियो को ध्यान से देखिएगा और ध्यान से कान खोल कर सुन लीजिएगा, क्योंकि यही वीडियो आपको आगे की प्रोसेस बता सकता है अच्छी तरह से। जो एग्ज़ाम में बैठेंगे तो किस तरीक़ा से एग्ज़ाम को अटेंड करना होगा, कितने क्वेश्चन को हमें सोल्व करना होगा और कौन कौन से क्वेश्चन हमें पहले सोल्व करना चाहिए, तो उन सभी का कंप्लीट प्रोसेस मैं बताने वाला हूँ। तो आप लोगों को एग्ज़ाम के लिए बहुत बहुत हार्दिक बधाई है आप सभी को कि आप लोग अच्छे से एग्ज़ाम दीजिए, आप सभी के लिए बेस्ट ऑफ लक। तो चलिए पहले इस वालों जो मैं यहाँ पर बताने वाला हूँ उस वाले को बात को आप पूरी तरह ध्यान से सुन लीजिएगा। यहाँ पर लिखा विद्यार्थी को 50% सवालों का ही जवाब देना होगा। तो यहाँ पर रीड करेंगे जो यहाँ पर आज का पेपर कटिंग में दिया था। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की ओर से बुधवार एक फरवरी से इंटर की परीक्षा शुरू हो रही है। परीक्षा में पहली बार पर परीक्षार्थी से प्रत्येक विषय में दोगुने प्रश्न पूछे जाएंगे। जी दोस्त, यहाँ पर मान लीजिए अगर आपको 50 क्वेश्चन अगर दिया हुआ है तो उसमें मात्र 25 क्वेश्चन का ही आंसर देना है। अगर मान लीजिए 100 क्वेश्चन दिया हुआ है तो 100 क्वेश्चन में से मात्र 50 क्वेश्चन का ही आंसर देना, जो यहाँ पर बताया गया है पेपर के माध्यम से। इसके साथ ही समिति और से पहली बार इंटर परीक्षा में शामिल होने वाले विद्यार्थी की पहचान के लिए यूनिक आईडी कार्ड जारी किया गया है। यानी जो आपका एडमिट कार्ड होगा उस एडमिट कार्ड पर BSEB यूनिक कार्ड होगा, यूनिक कार्ड नंबर एक लिखा हुआ होगा, तो उस कार्ड नंबर आपके पास होना चाहिए आपके एडमिट कार्ड पर, तभी आपको एग्जाम हॉल में बैठने दिया जाएगा। साथ में यह बताया गया कि पहले दिन प्रथम पाली में एक फरवरी में मैथ साइंस की परीक्षा सुबह साढ़े नौ बजे से लेकर बारह पैंतालीस तक चलेगी। वहीं द्वितीय पाली में हिंदी यानी आर्ट्स की परीक्षा एक पैंतालीस से शाम पाँच बजे तक चलेगी। परीक्षा में तेरह लाख अठारह हज़ार दो सौ सत्ताईस विद्यार्थी शामिल होंगे, जिनमें से छः लाख छत्तीस हज़ार चार सौ बत्तीस छात्राएं एवं छः लाख इक्यासी हज़ार सात सौ पंचानवे छात्र हैं। पटना जिला में कुल उनासी हज़ार छः सौ इकतालीस परीक्षार्थी, इनमें से इकतालीस हज़ार पाँच सौ तिरानवे छात्राएं एवं अड़तीस हज़ार अड़तालीस छात्र हैं। पटना जिले में कुल अस्सी सेंटर बनाए गए हैं। यह जानकारी समिति के अध्यक्ष आनंद किशोर ने दी है, यहाँ पर बताया गया है। और साथ में परीक्षा को लेकर सभी केंद्र पर धारा एक सौ चार, एक सौ चौवालीस लागू रहेगी, जिसमें से आप यहाँ पर ध्यान देंगे। परीक्षा शुरू होने से दस मिनट पहले पहुंचना सेंटर होगा, यानी कि जब परीक्षा देना है, एग्जाम सेंटर जाना है, तो आप दस मिनट पहले ही पहुंचेंगे। आपका दस मिनट का पंद्रह मिनट पहले ही पहुँचे, क्योंकि आप रिस्क न लें। पंद्रह मिनट अतिरिक्त समय मिलेगा प्रश्न पत्र को पढ़ने के लिए। जूता मोजा पहनकर एग्जाम देने की अनुमति नहीं है, आप चप्पल पहनकर जाएंगे, जूता पहनकर नहीं जाइएगा।
एडमिट कार्ड में गड़बड़ी है तो पहचान पत्र लेकर जाना होगा। अगर मान लीजिए एडमिट कार्ड में कहीं आपका गलत है तो आधार कार्ड होगा तो आधार कार्ड ले लीजिएगा, पैन होगा तो पैन ले लीजिएगा, या वोटर आईडी कार्ड होगा तो वोटर आईडी कार्ड लेकर जा सकते हैं। क्योंकि अगर मान लीजिए एडमिट कार्ड में अगर कोई समस्या होता है तो उसके माध्यम से आप दे सकते हैं। परीक्षा कक्ष में परीक्षार्थी को और वीक्षक फ़ोन लेकर नहीं जाएंगे, फ़ोन लेकर सख्त जाना माना है। आज से काम शुरू करेगा कंट्रोल रूम। यहाँ पर बताया गया इंटर परीक्षा के संचालक के लिए कंट्रोल रूम बनाया गया, जिसमें से इकतीस जनवरी सुबह सुबह छः छः बजे से ग्यारह फरवरी से के शाम तक ये काम करेगा। समिति के व्हाट्सएप ग्रुप भी बनाया गया है। परीक्षा संचालक के क्रम में किसी प्रकार की समस्या होने पर समिति कंट्रोल रूम इतना नंबर पर कॉल करेंगे। तो आपको ध्यान देना है कि जो क्वेश्चन जो दिया हुआ रहेगा, जो ऑब्जेक्टिव हो या सब्जेक्टिव क्वेश्चन हो, तो आप पूरे ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ेंगे पहले, ठीक है। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा तभी इसके बाद आगे का प्रोसेस करेंगे, क्योंकि यहाँ पर बताया गया कि 50 परसेंट ही क्वेश्चन को आंसर देना है। तो कई ऐसे होते हैं कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में मान लीजिए पचहत्तर क्वेश्चन दिया हुआ रहता है, तो उसमें से पचासी क्वेश्चन का आंसर देना होता है, उसमें लिखा हुआ ऊपर हेडलाइन में रहता है, तो आप हेडलाइन को पूरा पढ़ लीजिएगा, इसके बाद ही आप आगे का प्रोसेस करेंगे। क्योंकि यहाँ पर लिखा है फिफ्टी परसेंट सवालों का आंसर देना, तो ऐसा नहीं कि इसी के माध्यम से रह जाए कि फिफ्टी परसेंट ही सवाल का आंसर देंगे। उसमें हेडलाइन में लिखा हुआ होगा खुद, हेडलाइन में खुद अगर लिखा हुआ होगा कि मान लीजिए सौ क्वेश्चन में से पचास क्वेश्चन को अगर आंसर देना है तो आप उतना ही क्वेश्चन का आंसर देंगे, ये नहीं कि ज़्यादा क्वेश्चन का आंसर देना है। तो यही चीज़ सब थी अपडेट। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर कर दीजिए और सभी फ्रेंड को शेयर कीजिएगा। एक बात और ध्यान दीजिएगा कि जो भी छात्र छात्राएं अगर बैठेंगे तो एग्जाम हॉल में बैठेंगे, जहां पर बैठेंगे वहां पर आप अपने अगल बगल में चीट पुर्जा नहीं रखेंगे और ध्यान देंगे वहां पर कि अगल बगल में कहीं चीट पुर्जा वगैरह नहीं होना चाहिए। और अगला आदमी को भी बताइए कि आप अपना ध्यान से देखेंगे, आप अपने अगल बगल में चीट पुर्जा कहीं गिरा हुआ नहीं रहने दीजिएगा, वरना आप ही को सभी समस्या झेलना पड़ जाएगा। तो इसलिए आप अपने आसपास जहाँ पर बैठेंगे एग्जाम सेंटर में, उस वाले आसपास में कहीं देख लें कि हमारे अगल बगल में कहीं कुछ है तो नहीं ना, ताकि मुझे कोई समस्या हो, तो उस समस्या से आप दूर रहेंगे। आप ध्यान देंगे, आप खुद से एग्ज़ाम अच्छी तरह से एग्ज़ाम दीजिए, मन लगा के एग्ज़ाम दीजिए, ताकि आप भी टेन टॉप में या स्टेट टॉपर आएँ। तो यही थी आप सभी से विनती, और आप सभी के लिए, परीक्षार्थी के लिए, सभी के लिए बेस्ट ऑफ लक।